ब्रह्म्हाजी के मानस पूत्र, रिशी ब्षिष्ट के पौत्र, शक्ति रिशी के पूत्र और वेद ब्यास के पिता, महरिशी पराशर कुलू मंडी के प्रमोक्त देपता माने जाते हैं। विश्णु पौराण इनी की रचना है। इसके अत्रिक्त जोतिष्ट शास्तर का ग्रंथ पराशर होरा शास्तर भी इनकी कृती है। पराशर रिशी बंस्पति बिग्यान के ग्याता भी है। इस पर इन्होंने विक्षाय उर्वेद ग्रंथ लिखा है। रिशी पराशर का एक मंदिर मंडी के उत्रशाल में सौरा धार पर स्थित है। और दोसरा मंदिर कुल्लू में खड़ी हर पंचायत के कमांद गाउं से एक किलोमीटर पीछे संधार वन में देवदार के घने बिख्षों के मध्य स्थित है। हिमाचल प्रदेश में प्राशर रिशी के तीन स्वरूप हैं। तपी पड़ासर, गुफी पड़ासर और परतच्छी पड़ासर तपी पड़ासर डेहनासर में, परतच्छी पड़ासर मंदी के सौरा धार में तथा गुफी पड़ासर कुल्लू के संधार वन गाउं कमाद में स्थित है। इस एपिसोड में हम आपको रिशी पराशर के कुल्लू के कमान स्थित मंदिर के बारे में जानकारी उपलब्द करवाएंगे मंदिर के अंदर बैगुफा बिद्यमान है जहां रिशी पराशर तब क्या करते थे तीन छत वाले इस मंदिक के ध्रातल मंजिल के प्रवेश्ट द्वार और खिडक्यों पर अध्भुत आक्रितियाव करी गई है जिन में मुख्यत है भगवान गनेश, भगवान बिशनू, बरहा, रिशी मुनी, गांधरप, शारदुल, नाग सहित, फूल पत्तियों को कलाकार अध्यारों ने उत्कृष्ट तरीके से उके रहा है, इस मंदिर में कास्ट शिल्प का अत्यंत कलात्मक कारिया हुआ है काश्ट कला के इस अनोठे मंदिर को बनाने में कास्ट शिल्पी को बारा बर्ष लगे थे पंदर्वेश्त आवदिम निर्मेतिय मंदिर लकड़े के मोटी शहतिरों पर स्तंभों पर खड़ा किया गया है चट भी लकड़े के तक्तों से अच्छा दित है मंदिर परिसर में तेन सरोबर हैं जिसमें मुख्या सरोबर के पास छोटी सी डेरी है जिसे सौरा आगली डेरी कहते हैं दूसरा सरोबर योग्नियों का सौरोबर कहलाता है और तीसरा सरोबर 24 वरा सौर कहलाता है चरोय के सौर के पानी से उत्सबव में भोजन और प्रसाद इतियादी तयार किया जाता है योगनियों के सरोबर के साथ उपर के और एक चोखंडी के भीतर प्रस्तर पिंडी है इसे पिंडा भी कहते हैं यहाँ पर चूडा करन संसकार किया जाता है और मंदिर के सामने उपर के और रोथरी डेहरी अर्थात रत रखने का छोटा मंदिर है जब देपता शिंगारा जाता है, सजाया जाता है, उसमें रत इसी डेहरी में रखा जाता है कहा जाता है कि इस बन में गाउं के गौाले पशुच राया करते थे एक वार ग्वालों को देबदार कब्रिक्षों के जुर्मुट के बीच हूँ हूँ के आवाज सुनाई दी उन्होंने चारों और द्रिष्टी डाली प्रंतु कोई भी ब्यक्ति नजर नहीं आया तब ही उन मेंसे एक ग्वाले को खेल आई उसने कहा कि मैं रिशी पराशर हूँ यह मेरा तप स्थान है अत्य यहां पर मेरा मंदिर बनवाया जाए गाहों के निचले छोर पर देपताओं के भंडार हैं जो डेर सो बर्ष पहले कोट शेली के काठ कोणी की चिनाई से बनाये गए हैं विशी पराशर के मुख्य उत्सवों में बैसाख मास में बिशू श्रावण में शनहुली भादों में भादों की भी ही द्याली और पोर उत्सव मना जाते हैं ग्याली ओश्मास के अंतिम रईवार या बीरवार को मनाई जाती है जबकि पौर उसके पंद्रा दिन बाद मना जाता है खिमाचल परदेश में मनाया जाने वाले ग्याली परव का अंतिम उत्सब है कमांदी पौर जिसमें भोर होने से पौर देव सोह में बड़ा अलाव जिलाकर उसके चारों और कारदार, गूर, पुजारी एबंशधालू बादिया यंत्रों के धुनों के साथ नर्त्या करते हैं अगर आप भी इस पुपित्र स्थल पर आना चाहते हैं तो जिला मुख्याले कुलू से पंदरा किलमेटर दूर पश्चिम दक्षिन में बहान दौरा दोहरा नाला होकर कमांद पहुं सकते हैं और रिशी प्राशर का आश्रबाद प्राप्त कर सकते हैं हिमाचल को जानिये कि अगली कड़ी में हमें एक नई जानकारी के साथ उपस्तित होंगे आप यूट्यूब पर देखते रहिए हिमालिया द्रोर नामक चैनल जिसे सब्सक्राइब और लाइक भी करें और शेयर भी करें जिसे सब्सक्राप अप्राप्त करें